दिल्ली में MCD की हरताल अब एक सियासी टक्राव में तब्दील हो चुकी है जहां दिल्ली सरकार और BJP दोनों की हालाद से फायदा उठाने की फिरात में जुटे हैं वहीं एक तरफ MCD फंड की कमी का रोना रो रही है तो दूसरी तरफ दिल्ली सरकार ने वेतन के लिए बतौर कर्द पैसा दे कर करमचारियों को अपने पाले में खीशने की कोशिश की है इतना ही नहीं कभी पूर्ण राजी का दरजा तो कभी दिल्ली पुलिस को अपने नीचे लाने की मांग कर रहे मुखे मंत्री अर्विंद केजरिवाल की नजर अमनेगम के अस्पतालों और डीडिये पर आटकी है MCD हरताल के आठवे दिन दिल्ली के मुखे मंत्री अर्विंद केजरिवाल ने अपने सारे मोर्चे खोल दिये पहले वेतन के लिए पैसा देने का एलान किया MCD के पैसों के हिसाब मांगे और साथ ही चौथे वितायों का हवाला देते हुए DDA को भी दिल्ली सरकार के तहट लाने की मांग कर दी 4th Finance Commission की रिपोर्ट ये भी कहती है कि केंद्र सरकार DDA को दिल्ली सरकार को हेंड़ोवर करेगी DDA को हेंड़ोवर कर दो DDA को आप कल हेंड़ोवर करो 9 बजे 2 घंटे के अंदर 2% हम एक्सा दे देंगे इनको DDA के अकाउंट में 20,000 करोड रुपए पड़े हैं जो उन्होंने FD करार किये 20,000 करोड की MCD के करमचारियों के वेतन को लेकर दरिया दिली दिखा रहे दिली सरकार ने कहा है कि इसके लिए उसे शिक्षा की खर्चे में से कटौती करनी पड़ी है जबकि उसके हिस्से निगम का एक भी पैसा बकाया नहीं है तो क्या निगम चुनावों को करीब देखते हुए मुख्यमंत्री केजरिवाल ने कर्मचारियों को लुभाने के लिए ये पासा फेका है MCD को लेकर दिली सरकार के हमले जारी है हरताल की वज़े से उपचे हालात को देखते हुए CM केजरिवाल ने 650 करोड रुपे देने का एलान किया है शिक्षा के खर्चे में कटोटी करके दिया जा रहा है CM केजरिवाल ने ये भी आरोप लगाया है कि हरताल का फायदा उठा कर BJP के लोग कूडा फैला रहे हैं और ये दावा भी किया कि इस्पतालों के डॉक्टर ने इलिक कर दिया है कि वो निगम के तहट नहीं रहना चाते जबकि तीनों निगमों के मेर दिल्ली सरकार पर जनता को गुम्रा करने का आरोप लगा रहे है जिस तरीके से किसी गाहों का बनिया फसल खराब हो जाए तो किसान को दवाता रहता है उसी तरीके से दिल्ली के मुख्य मंत्री ने इन निगमों को दला दवाने की सोची और इसी मुद्धे पर चर्चा करने के लिए और मेरे सवालों का जवाब देने के लिए सौरब भारद्वाज आम आदमी पार्टी के इस वक्त हमारे साथ हैं सौरब तो फॉर्मूला था रास्ता था लेकिन लंबा खीशना चाहती थी दिल्ली सरकार नई देखे दो तरीके की बातचीत होती है एक बातचीत वो होती है जो हम स्टूडियों के अंदर राजनेतिक बाते करते हैं एक बातचीत वो होती है जो आपको कोट के अंदर एफिडेविट्स पर कहनी पड़ती है यह लोग स्टूडियों में जब आते हैं भाजपा की लोग यह कहते हैं कि तंखाय नहीं दी गई हमें दिक्कते हैं कल कोट में हाई कोट में उन्हें का कि हमने 31 दिसमबर 2015 तक की सैलरीज दे रखी हैं तो 27 जनवरी को यह रताल पर क्यों गए है जनवरी की तो अभी तंखाय आनी थी तो पहली बात तो ये जूटे तरीके से गए थे दूसरी बात दिल्ली सरकार ये कहते हैं कि अब तक कॉंग्रेस की सरकार ने जितना पैसा दिया उसके बाद जब वित्मंत्री अरुंजेटली थे उन्होंने दिल्ली का बजट पेश किया उन्होंने जितना पैसा दिय हमने उससे भी कई सो करोड जादा इनको पैसा दिया है तब भी अगर यह कहते हैं कि सेलरीज नहीं बट पारी तो कोई घोटाला हुआ है हम कहते हैं कि दिल्ली मुनिसिपल आक्ट के अंदर एक सेक्शन है कि हम दिल्ली सरकार इनके खातों की जाज करा सकती है हमने जाज करने क कोचिश की यह उन्हें हमें खाते नहीं दिखाए इसका मतलब कुछ गड़वरी कर रहे हैं राजनीतिक शड़यंतर के कारण यह इस तरीके की हर्ताले कर रहे हैं पर सौरब हम क्यों ना माने कि जो दिल्ली सरकार में आम आदमी पार्टी अपना सरकार चला रही है वो राज कर्स के तौर पर कॉर्परेशन को दिया जा रहा है तो यह वो फॉर्मले थे जो आप लोग कर्मचारियों के मदद के लिए पहले ले सकते थे इतना लंबा यह हर्ताल नहीं खिछता हमारा यह मानना था और आज भी यह मानना है कि आप कर्स किससे तब लेते ना जब आप प किसी से उधार मांगें मगें मगर नंकी कोई मंचा नहीं है कि केंदर सरकार की डिग 210 चलाते हैं उनका है इसोचना घिसी말गा कूडा फेलाया जाए पर सौरब जवाब लोगों ने सरकार का कामकात संभाला तब ही से ही जो नौर्थ कॉर्परेशन है और पूर्वी कॉर्परेशन है वो उसके जो फिनांशल जो हालत थी वो तब से ही खराब थी ऐसा नहीं है कि अचानक ये डिसेंबर या जानवरी में उ उनके सायोग के लिए उनके मदद के लिए दिल्ली सरकार ने क्या किया किया कि अभी फोर्थ कमिशन के सुजाब लागू होने बाकी है जी मैं आपको बताओ देखिए जब से ट्राइफरकेशन हुआ है तब से नौर्थ और इस्ट की हालत खराब है उतने ही एमप्लोईज वही उनकी सेलरीज थी शीला दिक्षित ने आखरी साल में उतने पैसे दिये सेलरीज पूरी हो गई अरुण जेटली ने दिल्ली का वजट पेश किया उनने उतने पैसे दिये उनकी सेलरी पूरी हो गई हमने उससे भी कई सो करोड जादा पैसा दिया इंफेक्ट कई जगे जो MCD को पैसा देती है वो बढ़ाया जाए बढ़ा देंगे दूसरा केंदर सरकार जो दिल्ली सरकार को पैसा देती है वो बढ़ाया जाए क्या वो बढ़ाने के लिए तैयार है और तीसरी बात उसमें कही गई है कि DDA जैसे निकाए दिल्ली सरकार को दिये जाए और MCD को कोई जरुवत नहीं है Hospitals और स्कूल चलाने की ये सारे Hospitals और स्कूल दिल्ली सरकार को दिया जाए ये पूरी Recommendations Fourth Finance Commission के अंदर है आप आदमी पार्टी की दिल्ली सरकार की दिल्चस्पी किसमे है हिसाब किताब की Transparency हो या फिर ये आस्पताल ये स्कूल ये दिल्ली सरकार चलाया किसमें इंद्जादा दिल्चस्पी है हमारी दिल्चस्पी ये है कि अगर आप एक Commission को मान रहे हैं कि ये Commission को लागू किया जाए तो हम लागू करने के लिए तयार हैं तो दिल्ली सरकार को करना चाहिए हम कहते हैं कि केंदर सरकार के मंत्री है राजना सिंग है और उन जेटली है वो कह दे कि हम अपने दायतों पूरे करने की कोशिश में हैं आप अपने दायतों पूरे कीजिए जिस दिन वो करेंगे उस दिन हम करने के लिए तयार हैं, मगर आप देखेंगे कोई आदमी उस पर आगे बढ़ने के लिए तयार नहीं है, यह सिर्फ एक समविधानिक संकट पैदा करना चाहते हैं, यह दिखाना चाहते हैं, संकट तो है दिल्ली वालों के लिए, लेकिन पह पहल कौन करेगा, आप कह रहे हैं कि केंदर को फैसला लेना है, पहल क्यों नहीं दिल्ली सरकार की तरफ से हो रही है, दिल्ली सरकार कह रही है कि फोर्थ फाइनेंस कमिशन हम लागू करने के लिए तयार हैं, हम अपनी जिम्मेदारी पूरी करने के लिए तयार हैं, क्या के पहले दिसंबर के अंदर हाउस में डिप्टी सीम ने खोद on record का था कि ये fourth commission की report है हमने इसको पटल पे रख दिया हम इसको लागू करने के लिए तयार हैं मगर केंदर सरकार पीछे हट रही है और हम रोज debates पे कहते हैं आज भी 34 तयार है अगर वो तयार हैं तो हम इस financial crisis में स MCD को निकालने के लिए पूरी तरह से तयार हैं मगर आप ये देखिए कि दिल्ली सरकार कोई बहुत अमीर सरकार नहीं है आज आप जबरदस्ती हमारे सर पे बंदूक लगा के हमसे पैसा ले रहे हैं वो पैसा किस का है वो महला क्लिनिक का पैसा है वो स्कूलों के बच्चो युक जबरदस्ती हमसे ले रहे हैं और आप खाते भी नहीं दिखा रहे हैं कि आफ इसवक्त द्ली सरकार कर्zig देने कुसले तैयार हुए ताकि हरताली कर्मचारी है सब आप लोगों के पाले में आजाए आपकी तरफ हो जाये और बीजेपीु अंती हो जाए इनोंने तो क कुछ ने किया हमारे पार्शतों ने कुछ ने किया था हम कर ले देखिए बीजेपी की पाले पर तो वैसे भी कुछ नहीं है हमारी दिक्कत यह है कि हमें ब्लाक्मेल किया जा रहा है और अब हमारे पास और कोई चाहरा नहीं है ब्लाक्मेल होने के अलावा हमने कई कोशिश न एक काम का मेंता नहीं ही चाहिए था Ems C D को देना चाहिए था वो नहीं दे रहे हिम दे रहे उनको को फाल्यतू चीज नहीं वैंए उनको तो अपनी तंखोय मिली यह मकरर यह है कि हम को ब्ल empill किया जा रहा हिए और हम ब्लाइक मेल हो रहे और सबंड़ तो वही तो मेरा सवाल है, जब इन कॉर्परेशन की हालत खराब थी, तो ऐसी नौबत क्यों आने दीए, कि आप खुद कहरेंगे, हम ब्लाक मेल हो रहे हैं, क्योंकि आपको करमचारियों की फिक्र है, तो करमचारियों की फिक्र, अवो हरताल पर क्यों जाएं, अपना वेतन म लेना चाहिए, इनको पारकिंग से पैसा लेना चाहिए, जो ये लाखों होर्डिंग्स आपको दिखते होंगे, उन से इनको पैसा आना चाहिए, मगर आपको हैरानी होगी जानके, कि इनको इतनी सारी होर्डिंग्स जो लगी हुई है दिल्ली से, मातर इनको बारा करोड र इसलिए revenue जो है MCD का वो नहीं आ रहा है चली आप लोग ने अभी बीच कर रास्ता निकाले कि आप कर्स दे रहे हैं कि कर्मचारियों को वेट से मिले लेकिन आगे क्या होगा अगले महीने क्या होगा लेकि हम तो बहुत चोटी बात कर रहे हैं यह कह रहे हैं कि आप यह कहते ह के लिए दिखाने के लिए तयार नहीं है जबकि मुनिसिपल आक्ट के अंदर एक सेक्षन है जिसमें हमारे पास पूरी राइट है उसके बाव्जूद्य खाते नहीं दिखा रहे हैं किस चीज की घवराहाट है वरना कोई भी आदमी दिखा दे हमारे खाते ही देखिए यह इतना पैसा आया इतना यह हमारे यहां चला गया है तो हर चीज पर जूट बोल रहे हैं फाइनस कमिशन की रिपोर्ट लागू करने के लिए तयार नहीं यहां पे कुछ कहते हैं कोट के अंदर कुछ कहते हैं और पूरा पूरा मैनुपलेट करके चला रहे हैं तो आप समझ स्कूल बंद कर दें अस्पताल बंद कर दें थोड़ी बहुत लॉइन और सिचुएशन क्रेट कर दें बसी सामने तो अल्रेडी ट्वीट कर दिया था अज सुबह की वह इससे लॉइन और सिचुएशन फैल सकती है यह दिखा जाए कि दिल्ली के अंदर कॉंस्टिशनल ब् आजिका दर्जा चाहिए हमको दिल्ली पुलिस चाहिए आप डीडिये चाहिए आप MCD के स्कूल और आपको अस्पताल चाहिए मैं तो बिल्कुल facts की बात कर रहा हूं आप किस चीज से compare करेंगे कि दिल्ली सरकार की नियत खराब है ठीक है पिछले साल से उससे पिछले साल स उन्होंने बजट पेश किया था पार्लेमेंट में उन्होंने जितना पैसा दिया उससे भी हमने जादा दिया इनको शीला दिक्षित ने आखरी साल में जितना पैसा दिया उससे भी हमने जादा पैसा दिया फिर भी इनका पेट नहीं वर्रत तो बताई इसके अंदर हमारी खीचवाते तो आप लोगों को भी राजनेतिक फाइदा नहीं होता यह तो आपको मानना होगा देखिए मैं आपको बताओं लिमिटेड पैसा है चालिस एक हजार का करोड का बजट होता है उसके अंदर मोटा मोटा पैसा सेलरीज वगरे के अंदर चला जाता है मातर दो तीन हजार करोड रुपे होते हैं जो सरकार नई पॉलिसीज के अंदर लगाती है जो आपकी पैट पॉलिसीज होती है जैसे महला क्लीनिक हो गए, नए स्कूल्स हो गए, वाइफाई हो गया, CCTV कैमरा हो गया बीजेपी ये चाहती है कि वो सारा का सारा पैसा MCD की तरफ डाइवर्ट हो जाए ताकि ये बोलें, देखो जी आपने कुछ नहीं किया, अब बिना पैसे के कैसे कर देंगे कोई मैं अपने घर पे तो नहीं बना दूगा आम अला क्लीनिक अगर बीजेपी वो चाहती है ताम आदमी पाटी ये चाहती है कि MCD के चुनाफ जल्द से जल्द हो जाए ताकि करमचारियों की सानुभूती, आम जटा की सानुभूती मिल जाए इस पूरे हरताल को लेगा आप किसी भी पॉलिटिकल स्टैटेजिस से पूछेगा इस हरताल का फायदा बीजेपी को सिविक एलेक्शन में नहीं होगा नहीं हो सकता, क्योंकि कोई भी आदमी सोचेगा, यार अगर ये दुबारा भी आ गए तो इनका जो जगडा चलता रहेगा, इनको नहीं हो ये राजनितिक फायदा सिर्फ सेंटल गर्मेंट को करने के लिए किया जा रहा है सेम इसी तरीके से दिल्ली के चुनाव जब हुए थे तब तीन लोगों को निकाल के अपने MP लडा दिया था क्योंकि वो अपना राजनितिक फायदा देखते हैं केंदर वाले लोकल लेवल का कोई फायदा नहीं हो रहा उनको सिर्फ प्रेशराइज करके केंदर सरकारी पूरी पूरी एक स्ट्राटजी क्रियेट कर रही है तो ये तो बता ही आप लोगों को क्या फायदा होगा अगर MCD पे चुनाव दूबारा होते हैं अजय के लिए हमन तो कुई फायदा है हमे बदनाम कर रहे हम तो जहाँ हैं वहीं है क्यों आप जनता के बीड जाकर नहीं मौलेंगे कि हमने कर्मचारों के वेतन के लिए करद दिया यह देखिए बीजेपी ने क्या किया इनकी हालत क्या कर दी थी हमने उनके लिए सोचा वीजेपी नहीं सोच रहे थी जनता इतनी टेकनिकल चीज़ों के अंदर नहीं जाती जनता को मोटा मोटा लगता है कि कुछ पैसे का जगडा था हाँ केजरिवालने दे दिया बाद खतम वह बस इतना होता है अगर हमारे बार्शाद आ जाएंगे हमारी सरकार में बन जाएगी तो ब्रस्टाचारी लूट बंद हो जाएगी तो तंखा तो बहुत-बहुत पैसा है अगले महीने क्या होगा फिर और कर्स दिया जाएगा जब तक फ्रेश चुनाव नहीं होते हैं मुझे तो यही लगता है कि अगर इनके साधन नहीं बने देखे क्योंकि यह DDA से तो मांगने की इच्छा रखते नहीं है कोट ने संग्यान लिया इस चीज़ का कोट ने सेंट्रिल गवर्मेंट से पूछा है कल कि आपके जो 1555 करोड रुपे बनते हैं MCD को वो आप क्यों नहीं दे रहे इसके बारे में आपका क्या ख्याल है तो खो सकता है कोट के उसमें आए बहुत सारी चीज़े हम तो 4th Finance Commission को लागू कर निकलते आ रहे हैं आप उस Commission को लागू कर दीजिए एक permanent solution हो जाएगा ये वो भी नहीं करना चाहते हैं बादालत में ये पूरा मामला देखना होगा कि इसमें क्या निकल कर आता है शुक्रिया सौरब भरद्वाज सिर्चरचा के लिए तो दिल्ली की तीनों निगमों पर बीजेपी का कबजा है और इस बात के शुरू से ही आरोप लगते रहे हैं पार्टी हड़ताल को हवा देकर केजरिवाल सरकार के लिए मुश्किलें खड़ी करती रही है कहीं सर मुंडवाकर विरोध जताया तो कहीं नरसों के हाथ में कटोरा नजर आया MCD करमचारियों के प्रदर्शनों से दिली यूपी को जोडने वाले NH24 भी अचूता नहीं रहा और गाडियों की लंबी कताद लग गई ये सब बकाय वेतन को लेकर हो रहा है जबकि कोर्ट में 31 दिसंबर तक के वेतन देने का हलफ नामा दे चुकी उत्तरी MCD के मेयर आरोप लगा रहे हैं कि दिली सरकार पैसा दबाए बैठी है तो अब ऐसे में क्या सवाल उठता है अगर MCD ने 1 दिसंबर तक का वेतन दे दिया है तो फिर कर्बचारी 27 जनवरी को ही हर्ताल पर क्यों चले गए जबकि तनख्वा काइदे से 31 जनवरी को आनी है इसके अलावा खुद MCD पर भी भरष्टाचार के आरोप लगते रहे हैं और किसी भी तरह की जान से बचने की कोशिश दिखाती रही है मैंने सारी एक एक फिगर को बड़े अच्छे से जाचा है और पूरी जिम्यदारी के साथ कह रहा हूँ कि दिल्ली सरकार को एक भी पैसा आज तक का एक भी पैसा MCD का देना नहीं बनता मुख्य मंत्री केजरिवाल का ये दावा अपनी जगा है लेकिन बीजेपी के सहयोगी संगठत भारते मजदूर संग के कारेकरताओं ने अपना गुस्सा दिल्ली सरकार के मंत्री सतेंद्र जेन के घर के बाहर निकाला दूसरी तरफ जब भी ओडिट या जांज की बात आती है तो दोनों पक्ष आमने सामने होते हैं लेकिन ऐसे में एक बड़ा सवाल है कि जब MCD हर तरह के टैक्स की वसूली कर रही है तो आखिर वो पैसा कहा गया तो आखिर वो पैसा कहा गया इसका जवाब हम लेंगे छोटे से ब्रेक के बाद ले चलेंगे रफ्तार के बाजार में भी